राजा जैमल मेड़ता के राजा और मेड़ता के पास एक स्थान है मडोवर वहाँ का जो सरदार था वो बड़े लंबे काल से मेड़ता पर आक्रमन करता था और हर बार पराजित हो जाता था उस मडोवर के सरदार से उसके सहयकों ने कहा कि साड़े तीन घंटे राजा जैमल सभा में बैटके भजन करते हैं और उस समय आग्या है कि कोई भी उस समय दरवार में उपस्थित नहीं हो सकता किसी को भी यदि कोई किसी कारणवश उस भजन के काल में विक्षे उपस्थित कर दे तो उसे मृत्युदंड दे दिया जाता है उस समय उनके निकट जाने की आग्या किसी को नहीं है तो उस मडोवर के सरदार को ये युक्ति अच्छी लगी कि जिस समय जैमल भजन करेंगे हम उस समय किले पर आक्रमन कर देंगे राजा तो भजन करते होंगे कोई उन तक सूचना नहीं पहुचाएगा और हम किले पर जीत हासल कर लेंगे ऐसा ही किया सेना तैयार कर ली और जिस समय जैमल जी के भजन करने का समय आया उस ने उस समय और आकर्मन की तयारी कर ली अब किले के भीतर हाँ हाँ कारम अच गया कि राजा इस समय भजन में बैठे हैं उनके निकट जो जाए उसे वृत्यु दंड मिले तो कौन जाए इस बात की सूचना देने कि मडोवर के सरदार ने भार आकर्मन कर दिया तो सबने युक्ति निकाली कि जैमल जी की माता जी को भेजा जाए उन्हें इस प्रकार का दंड नहीं दिया जा सकता तो जैमल जी की माता जी को जब सभा में भेजा गया कि जैमल तुम यहां बैठे माला फेड रहे हो यह हाथ में तलवार उठाने का समय आ गया है सरदार ने किले पर आकर्मन कर दिया है ततकाल जाओ और युद्ध के लिए ततपर हो जाओ जैमल ने कहा कि माता मुझे नहीं लगता कि भजन को छोड़ने से किसी भी प्रकार जीव का मंगल हो सकता है मैं प्रभू के भजन में हूँ मैं अपने नियम में हूँ और मैंने कल आपसे एक बात कही थी कि एक समय ऐसा आएगा हो सकता है जब आप नियम का निर्वाह करने में स्वयम को असमर्थ पाएं उस समय भी प्रयास करके यदि आपने अपने नियम का निर्वाह कर लिया तो वो नियम आपका धर्म बन जाएगा और फिर एक दिन आपकी रक्षा करेगा नियम को यदि आपने सीच दिया श्रद्धा और विश्वास के जल से तो वो नियम ही एक दिन आपका धर्म बनेगा आपकी रक्षा करेगा वो इस संसार में इस लोक में आपकी विजय का हेतू बनेगा राजा जैमल ने माता जी से कह दिया कि माँ मैं जिसका हूँ उसे मेरी चिंता है मैं मैं अपने उन प्रभू का भजन करता हूँ अभेपद दे विभीशन को किया लंकेश पल भर में उसी के हाथ है मेरी नाव तो किस बात की चिंता सारे सामन्त माता हत्रव रे गई कि जैमल ये किसी काईरों किसी बात कर रहे हो शत्रु द्वार पर खड़ा है तुम हाथ में माला लिये बैठे हो वैसे देखा जाए तो ये शत्रीय का धर्म नहीं है कि जिस समय शत्रु द्वार पर खड़ा हो उस समय हाथ में माला लेकर बैठा जाए माला लेने का भी समय होता है और हाथ में भाला लेने का भी समय होता है और किसी ने कहा है बात बड़ी खूब सूरत है कि तलवार और तहजीब दोनों जिंदगी में जरूरी है तलवार और तहजीब एक नहीं होगी तो जान से जाओगे और दूसरी नहीं होगी तो शान से जाओगे दोनों जीवन में दोनों जिंदगी में होनी जरूरी है इसलिए हमारे यहां इसलिए हमारे यहां संतों के हाथों में शास्त्र भी रहे हैं और संतों ने समय आने पर शस्त्र भी उठाया है धरम की रक्षा करने के लिए संस्कृति की रक्षा करने के लिए पर यहां बात विश्वास की थी और यदि धर्म की बात आए तो जो सबसे पहला धर्म है जो सबसे श्रेष्ठ धर्म है वो आत्म कल्यान है वो प्रभू का भजन है तो जैमल ने मन में विचार किया कि यदि में कोई और कारे करता होता तो ततकाल छोड़ कर चल देता पर मैं प्रभू के भजन में हूँ मैं अपने प्रभू की सेवा में हूँ और सेवक का एक ही धर्म है स्वामी की सेवा मैं अपने प्रभू की सेवा में हूँ और मुझे नहीं लगता मा कि भजन छोड़ने से कभी किसी जीव का मंगल हो सकता है कि भजन का त्याग कर देने से कभी कभी मंगल हो सकता है मैं आज भजन छोड़कर जीत भी जाओं तो वो मेरी जीत, वो मेरी विजय जबुत निष्ठा देखकर प्रभु का सिंगा संडोला प्रभु से रहने गया अस्तवल में घोड़ा तैयार था कि जाने कब राजा आएंगे और बैठ कर चल देंगे युद्ध करने राजा तो वहां बैठे भजन करते रहे और कोई आया जैमल का भेज धरे घोड़े पर ब भजन पुरा हुआ और कहा अब चल कर देखा जाए अब चल कर शत्रू से निप्टा जाए और जब राजा जैमल पहुंचे अस्तवल में घोड़े पर बैठ कर रनक शेत्र में जाने के लिए तो क्या देखते हैं घोड़ा बड़ा थका है पसीना चूराए घोड़े के शरी नगाडे वजने लगे विजे सूचक ध्वनी होने लगी राजा जैमल मन में विचार करते हैं कि अभी कुछ देर पहले माता चिंतित आई थी कि शत्रू द्वार पर खड़ा है मैं भीतर भजन में था और अभी द्वार पर विजे ध्वनी वज रही है विजे की ये उदग खोड़ सुनाई दे रहा है राजा जैमल को समझ में नहीं आई चहूं और से नगरवासी आकर राजा को बधाई देने लगे विजे की जीत की प्रशंसा करने लगे कि आज आपने रण भूमे में ऐसा कोशल दिखाया कि अकेले ही सारी शत्रू सेना का नाश कर दिया राजा सुने जब ते तब ते मन में कछू ऐसी बसी है तेरो कहा एक जाओ कहां तेरे ही नाम की फेट कसी है तेरो ही आसरो एक मलुक नहीं तुम सा कोई और जसी है एहो मुरारी पुकारी कहों अब मेरी हसी नहीं तेरी हसी है एहो मुरारी उसी घोडे से लिपट लिपट कर रोने लगे अपने घोडे से कहने लगे कि अरे कितना बड़ भागी है जू तुझे मेरे प्रभू के श्री अंग का संस्पर्श लाब हुआ है प्रभू ने आज तेरी सावारी करके तेरा तेरा जन्म जीवन कृतार्थ कर दिया मंदिर में पहुँचे स्री ठागुर जी को चाती से लिपटा रोने लगे प्रभू मुझसे तो जीवन भर आपकी कोई सेवा बन नहीं पड़ी मैं तो जीवन भर आपकी किसी सेवा को योग स्वैम को नहीं कर पाया मेरे आदे अधूरे इन भावों को स्विकार करके आपने अपनी कृपा का आज कैसा परिछे दिया कि मुझ दास के लिए आपने इतना परिश्रम किया घोड़े को देखा जब जैमल ने परिश्रम से परिश्रांत क्लांत वो घोड़ा लथपत पसीने से रणक शेत्र में सारी शत्रु सेना से वो घोर युद्ध करते हुए कितना शरम मेरे प्रभू को हुआ होगा राजा जैमल का कलेजा निकल निकल के बहार को आता है प्रभू की करुणा का विचार करके तो हम तो बस लगा लें उनसी निभानी और कौन जानता है वो आधा अधूरा जैसा भी भाव हो गदगद हो गए जैमल स्वयम प्रप्रभु की कृपा का विचार करके भक्ती प्रगाड हो गई भावना गहन गंभीर हो गई